हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं हूँ संध्या और आप सभी का स्वागत है SandhyaandRasoi में। आज हम बनाएँगे नमक पारे आटा और सूजी से, जो कि हम रोटी बनाते हैं वही आटा है। तो हमने दो कप लिया है आटा और आधा कप ली है सूजी, और इसको छान लिया है और इसमें हम टेस्ट के अनुसार नमक डाल लेंगे। अजवाइन हमने हाथ से क्रश करके डाल लिया है और हमने डाला है मगरेला। आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं। और ये हमने डाला है घी। इसका हम मोइन लगाएँगे हाथों से अच्छी तरह मसल करके। पूरे में हम इस तरह से मोइन लगाएँगे कि घी का कोट हो जाए आटे के अंदर। अभी हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक सख्त डो लगा लेंगे। सख्त डो लगाना ज़रूरी है, तभी हमारे नमक पारे करारे बनेंगे, क्योंकि हम आटे से बना रहे हैं। तो आटा हमने अच्छी तरह से सॉफ्ट कर लिया है और भी इसे हम चिकना कर लेंगे मसल करके। अभी तो हम इसको ढककर रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। और ये लोई हमने बना ली है, आटा अच्छा चिकना कर लिया है और अभी हम बेल लेंगे इसको। एकदम पतला ही बेलना है हमें, तभी हमारे नमक पारे अच्छे बनेंगे, बहुत ही टेस्टी। तो हम इसको फोक की सहायता से इस तरह से पूरे में फोक कर देंगे और हम अपने मनचाहे आकार में इनको कट कर लेंगे। मैंने बहुत ही पतले पतले काटे हैं। पतले काटने से ये काफ़ी करारे और अच्छे लगते हैं। और इस तरह से मैंने शक्कर पारे की तरह थोड़ा सा इस तरह से काटा है। और तेल को मैंने गरम करने रख दिया है। तेल अच्छा गरम हो गया है और उसमें मैं डाल दूँगी। और इनको मंदी मंदी आंच में तला तो ये अच्छे करारे हो गए और कलर एकदम गोल्डन आ गया है। और निकाल लिए हैं मैंने इनको। छन्नी में निकाल देंगे जिससे इनका तेल निकल जाए। और इनको आप पंद्रह दिन तक भी स्टोर कर सकते हैं, एकदम करारे रहेंगे ये। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी हैं। आप इनको बना करके यात्रा पर भी ले जा सकते हैं। बहुत ही कुरकुरे हो गए हैं ये, करारे हैं। इस तरह से। तो आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए और SandhyaandRasoi को सब्सक्राइब।